Good morning children. Today we will revise chapter 9 days and dates and possible combinations. Okay, so possible combinations क्या होते हैं? चांसेस. ओके, कोई भी चीज़ हो उसको चूज़ करने के लिए हम कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं, ठीक है। जैसे कि आपके पास एम एन ऑब्जेक्ट्स हैं, ओके, लाइक आपके पास टू ऑब्जेक्ट्स हैं, एक की क्वांटिटी एम है, एक की एन है। आपको उसमें से क्या करना है, एम में से वन लेना है ऑब्जेक्ट और एन में से वन लेना है, उनके पेयर बनाने हैं। तो आप कैसे करेंगे इन क्वेश्चन को, तो कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन होंगे? अगर एम और एन इक्वल हैं then M into M will be the formula of possible combination. अगर एम और एन इक्वल नहीं है तो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस का फॉर्मूला होगा M into N. Okay, days और डेट के क्वेश्चन आपको कैसे करने हैं, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल देखना है कि टुडे क्या है, ओके, येस्टरडे क्या था, टुमारो क्या होगा, ओके। और आपको ये देखना होगा जैसे कि क्या है चिल्ड्रन, आज लाइक एग्जाम्पल आज मंडे है तो उसके एट्थ डे पे फिर से क्या होगा, वही डे होगा, मंडे होगा। ये देखिए, if tomorrow will be Tuesday then what was day before yesterday. अगर टुमारो क्या होगा, ट्यूसडे होगा, tomorrow will be Tuesday, so today क्या हुआ, मंडे, एंड येस्टरडे क्या हुआ, संडे। हमें निकालना है डे बिफोर येस्टरडे, येस्टरडे से भी पहले वाला डे, तो क्या होगा, Saturday. Saturday will be the answer. Okay, अब इसमें देखिए, if the second day of thirty days month is Friday, thirty days का मंथ है, ओके, और सेकेंड डे है Friday, then which of the following would be the last day of the month. तो लास्ट डे क्या होगा मंथ का, देखिए सेकेंड डे है फ्राइडे, फिर सेवन डेज बाद आएगा, ठीक है, देन फिर सेवन डेज बाद, ओके, सो ऐसे क्या होगा, लास्ट डे पे क्या होगा, थर्टी को फ्राइडे होगा। ओके, अब ये देखिए, how many possible combination of one pencil and one eraser from three pencils and three eraser can be formed.
लाइक आपके पास थ्री पेंसिल्स हैं, थ्री इरेजर हैं, आपको वन वन के पेयर बनाने हैं। सो कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बनेंगे चिल्ड्रन? देखिए इधर m और n की वैल्यू क्या है? सेम, तो फॉर्मूला क्या होगा? M into M, that will be three into three nine. Okay, अब यहाँ देखिए, how many possible combinations of one owl and one tree can be from from three owls and five trees. Three owls और फाइव ट्री में से आपको वन वन के कॉम्बिनेशन बनाने हैं, तो क्या होगा? देखिए ऑल्स कितने हैं? थ्री एंड ट्रीज हैं five. So m is equals to three and n is equals to five. Then the formula will be m into n, that is 3 into 5. The answer will be 15. Okay. अब देखिए, Priya remembers her cousin's birthday falls between 18 March to 21 March. Priya को याद है कि उसका कज़न का बर्थडे 18 मार्च और 15 21 मार्च के बीच में होता है। Her father remembers that date is an odd number. उसके फादर को याद है कि जो डेट है वो ऑड नंबर है उसके बर्थडे की। सो ऑड नंबर में क्या बचा बच्चे? देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो 18 और 21 के बीच में क्या आएगा? 19 और 20। और उसके फादर को याद है कि बर्थडे कब होता है ऑड नंबर की डेट को, ठीक है। तो ऑड नंबर कौन सा? 19 और 20 में से 19। सो उसका बर्थडे होता है नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को। See, Abhishek's swimming competition was held for 3 days before third Friday of June 2020. देखिए अभिषेक का कंपटीशन कब था? इस कैलेंडर के अकॉर्डिंग थर्ड फ्राइडे से 3 दिन पहले। सबको बताना है कि उसका कंपटीशन कब था। सबको first of all third Friday देखना होगा। ये 4 को, 11 को, देन 18 को। 18 को है third Friday of the month, उससे 3 दिन पहले 1 2 3 15। सो उसका कंपटीशन कब था? Fifteenth of June. नेक्स्ट देखिए, if Arun's birthday falls just before fifth Wednesday of July 2020। देखिए वरुण अरुण का बर्थडे कब आता है? जो जुलाई का फिफ्थ वेंसडे है उससे जस्ट बिफोर, मतलब पहले। सो अपना बर्थडे कब सेलिब्रेट करता है? First of all you have to find out where is the fifth Wednesday. देखिए first Wednesday, second, third, fourth and fifth, that will be on 30 July और उससे जस्ट पहले 29 July. Okay, so answer will be 29 July. So आपको सभी क्वेश्चंस ऐसे ही करने हैं। Okay, bye children, have a nice day.